असलाम अलेकुम स्टूडेंट्स कैसे हैं आप लोग तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैंने सेकंडियर वियालोजी की mcqs की टेस्ट सीरीज स्टार्ट की हुई है और डेली मैं एक चैप्टर के mcqs का टेस्ट ले रहा हूं आज मैं चैप्टर 17 यानि कोर्डिनेशन के mcqs का टेस्ट लूँगा 17 mcqs होंगे यह टोटल और हर mcqs का पहले मैं आपको स्टेट्मेंट बोलूँगा फिर उसका right option भी बताऊंगा आपने मुझे कॉमेट में बताना है कि आपके कितने सही हुए हैं तो फस्ट mcqs है पर्मोट क्लोजिंग अप स्टोमेटा अंडर कंडिशन ऑफ वाटर लॉस इथीन अबसीशिक इसड जिब्रीलन या साइटो काइनेसिस तो इन में से कौन सा हार्मोन है जो यह काम करता है तो राइट ऑप्शिन इस एबसीशिक इसडिये हार्मोन जो है यह स्टोमेटा को बंद करवा देता है जब पानी की कमी हो फ्रूट राइपनिंग इस ड्यू टू परड़क्शन ऑफ इथीन ऑउग्जन साइटो काइन या जिब्रीलन तो फ्रूट राइपनिंग की वज़ पूर्म एमची को जैब मैक्सिमम स्पीड अपनर इंपल्स इन यूवन इस रिकॉर्ड़ेट सेवन मीटर पर सेकिंड एक तो वन टुन टी मीटर पर सेकिंड और सेकिंड पाइव है दो स्रुक्चर विच रिस्पोर्ण बाइए इंपल्स कमिंग प्रॉमोटर नियूर्वन यानि मोटर नियूर्वन के जरिये से एक स्रुक्चर को मैसिज मिला फिर उसने रिस्पोंस देना है पहले मापको बताता है जो मोटर नियूर्वन वो नियूर्वन होते हैं जो ब्रेन से मैसिज को कंड़क्ट करते हैं तो वर्ड एपक्टर तो राइट ऑप्शन इसका campus right option is hypothalms all are related to medulla oblongata accept long term memory breathing rate heartbeat ya blood pressure तो ये तीनों चीज़े जो है ये medulla ही control करते हैं ये वाली चीज़ जो मेड़ूला कंट्रोल नहीं करता तो right option is long term memory cause of Parkinson disease is death in brain cell that produce Parkinson disease जो है यानि कि जो बुड़े लोगों के हाथ पेर कांपने लगते हैं है वकट के साथ से तो इसकी बज़ा क्या है किस हार्मोन की वज़ा इसकी वज़ा है brain के अंदर एडियेच हार्मोन डोपामाइन ऑक्सिटोसन या एसिटाइल कोलीन so right option is dopamine ये cell damage हो जाते हैं विज़ ऑपरेशन एंड एक्सिटोसन और ये दो डायग्नॉस परकिंसन डिजीज एपिलपसी अलजीमर या हार्ट अटेक सो इसका राइट आप्शन होगा आपिलपसी एपिलपसी यानि के मिर्गी मिरगी जो है इसकी वज़ा होती है ब्रेइन के अंदर बनने वाले अबनॉर्मल इंपलस इन एलेक्टिकल एक्टिविटी ब्रें के बढ़ जाती है और EEG का मतलब है एलेक्ट्रो एंसीपेलोग्राफी यानि इस टेस्ट के अंदर आप ब्रेन के अंदर होने वाली एलेक्ट्रिकल एक्टिविटी मालूम करते है तो यह एपिलेप्सी के इलाज के लिए टेस्ट है विच्ख हॉर्मोन सप्रेस औव्यूलेशन तो इन में से कौन और में इस्ट्रोज इंपर तो इनकल नौ इन एक तो रगाएट॑राईटोज तो राइट ऑप्सिंज प्रोज्टिर walet 2 याद रखेए बेटा जो वान यह बर्त के लिए होता है आपने पड़ा हुआ है reproduction वाले chapter में कि ये maintain pregnancy जब तक pregnancy maintain होती है तब तक female में egg produce नहीं होता तो इसका मतलब है ये egg को पैदा ही नहीं होने देता इसलिए इसको use किया जाता है birth control pill में ताके egg बने ही ना female में बारवा है secretin is important hormone produced by pancreas, gut, stomach या liver तो gut यानिक small intestine के अंदर ये पैदा होता है 13 है resting membrane potential is 70 millivolt, minus 70 millivolt, plus 50 millivolt या minus 90 millivolt तो right option is minus 70 millivolt resting potential होता है main neurotransmitter work outside central nervous system serotonin, dopamine, acetylcholine, adrenaline तो right option है acetylcholine ये outside central nervous system यानि peripheral nervous system में काम करता है largest part of brain cerebrum, cerebrum, medulla oblongata, pons so right option है cerebrum सबसे बड़ा होता है oxytocin is released from anterior puchyutri, posterior puchyutri, median lube of puchyutri या thyroid gland right option is posterior puchyutri 17 है which one is not related to other keratinism, myxoadema, goiter या diabetes mellitus diabetes mellitus is right option है क्योंकि जो पहली तीनों चीजे है ये thyroid gland के related है thyroid gland के जो हार्मोन है T3 और T4 उन से related है तो right option ये है तो ये 17HC के उपूरे हुए कमेंट में मुझे अपना score बताईए और good luck आपके paper के लिए अधियों अधियों रही जो हुआ है और आपके लिए और आब मुझे लाए बादाए और नावरा पेस्टार वान के लाए चुए अजाए विए आपके भादाए आपके आपके अवारा आपके